So what is up my beautiful people, how are you guys? Hope you all guys are doing well. So दोबारा से मैं एक लेके आया हूँ अनबॉक्सिंग का वीडियो lava Z6 के ऊपर। तो बिना देरी के फिर को शुरू करते हैं। तो अगर बात करें बॉक्स के लुक की, तो साइड में आपको lava का ब्रांडिंग के साथ one plus one warranty, one year extra warranty मिलेगा, थ्री फोर्टी नाइन पे करेगा तो। तो पीछे के साइड में कुछ की स्पेसिफिकेशन इसके बारे में आगे बताने वाला हूँ। फिर उसके बाद इसमें एक मोबाइल का फ़ोटो दिखाया गया है और क्यू आर कोड है, और यहाँ पर मेड इन इंडिया जो मेन है, एक इंडियन फ़ोन है जिसे हमें सपोर्ट करना चाहिए lava. तो डाउन नीचे की साइड में यहाँ पर आपको कुछ डिटेल दिखाई देगा और एम आर पी इधर टेन थाउजेंड नाइन नाइनटी नाइन का है, लेकिन एक्चुअली प्राइस कुछ अलग ही है, कम है। मैं बाद में आपको एंड तक बता दूंगा। और यहाँ पर प्राउड इंडियन रखा है जो हमें बहुत प्राउड फील करती है। तो वीडियो को एंड तक देखिए कि, कि इधर मैं प्राइस भी बताने वाला हूँ। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो अनबॉक्सिंग के लिए कुछ एक ऊपर का प्लास्टिक का फिल्म रैपर करके रखा है, उसे ओपन करना पड़ेगा। और यहाँ पर हम हमारे हथियार से खोल रहे होते हैं। तो इस पैकेजिंग के बाद हमें दो सील देखने के लिए मिलेगी, एक ऊपर के साइड में और नीचे के साइड में। इन्हें भी हमें कट करना पड़ेगा। इसका भी हम हमारा हथियार का इस्तेमाल करेंगे, प्रोफेशनल हथियार का। तो यहाँ पर एक सील तो खुल गया, लेकिन और एक सील को भी खोलना बाकी है। और इसके बाद अगर पुश करोगे तो ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगा। अब ये सील का कुछ काम नहीं है। तो अगर बात करें इस मोबाइल की एक कुछ क्या क्या स्पेशलिटी से सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। ये सिक्स जी बी रैम और six four G B ROM का आता है, जो रोम फाइव हंड्रेड ट्वेल्व तक एक्सपेंडेबल है। और इसमें sixteen point five five centimetre, six point five one seven inch का एच डी प्लस डिस्प्ले आता है। और यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर एक वाइट ट्रांसपेरेंट केस देखने को मिलेगा, जो कुछ अच्छा क्वालिटी का है। फिर इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच का लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलेगा और mainly MediaTek Helio G thirty five का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इस बॉक्स में आपको एक हैंडसेट मिलेगा। फिर इसके अलावा अगर आप देख सकते हो नीचे इसमें आपको केस भी दिया गया है और केस कुछ अच्छा क्वालिटी का है, फ्लेक्सिबल है, बहुत ही ड्यूरेबल मुझे लगता है और इन हैंड फील भी बहुत अच्छा आ रहा है और बेंड करने के बाद भी कुछ नहीं हुआ है। तो एक अच्छा एक क्वालिटी का केस उन्हें प्रोवाइड किया है lava ने। फिर इसके बाद अगर बात करें हमारे मेन हैंडसेट यानी मोबाइल की, वो भी कुछ अच्छा है। हमने इसे फ्लेम रेड में लिया है। इसके अलावा एक्वा ब्लू भी आता है, तो हमने इसे फ्लेम रेड में लिया है। फिर इसके बाद आता है एक स्टैंडर्ड सा टेन वाट का एक ट्रैवल अडाप्टर और उसके बाद एक डेटा केबल आता है। और अगर बात करें इस डेटा केबल की, एक micro USB to USB A cable में आता है। और ये स्टैंडर्ड टेन वाट का एडाप्टर में आपको दो आउटपुट पोर्ट देखने को मिलेगी, जो बहुत ही यूनिक है। अगर आपके पास दो दो फ़ोन है सेम टाइम चार्ज कर सकते हो। और बैटरी फाइव थाउजेंड एम एच के, जिसे मैं बताया कि जल्दी से चार्ज हो जाएगा, लेकिन फास्ट चार्जिंग का इसमें सपोर्ट नहीं है। और चार्जर और डेटा केबल कुछ ठीक ठाक क्वालिटी के लगते हैं, उतना प्रीमियम भी नहीं कहने वाला हूँ मैं।
और इसके बाद अगर बात करें हम, इसमें एक आपको एक छोटा सा सिम एजेक्टर टूल भी मिल जाता है। फिर अगर मेन चीज़ हमारे फ़ोन के बारे में बात करें और इसे करते हुए फ़र्स्ट बूट, तो फर्स्ट बूट करते हुए आप पीछे के साइड में एक प्रोटेक्शन मिल जाता है आपको, एक पतला प्रोटेक्शन। इसे निकालने के बाद यहाँ पर नीचे आपको कुछ आपका ई एम आई नंबर सब कुछ दिखाई देता है, मॉडल नंबर सब कुछ। और यहाँ पर इन हैंड फील बहुत ही अच्छा देता है ये फ़ोन, एक प्रीमियम लुक भी आता है। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो लेफ्ट साइड में एक सिम ट्रे टूल है। सो सिम ट्रे में आपको टू सिम और एक मेमोरी कार्ड का स्लॉट मिलेगा, ट्रिपल स्लॉट के साथ आता है ये वाला मोबाइल। और अगर बात करें इस फ़ोन को पहली बार बूट करते हुए, तो बूट करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आता है lava, और नीचे पावर्ड बाय एंड्रॉयड जो नॉर्मली होता है। तो फिर इसमें फोर जी वी ओ है दोनों सिम के लिए, फोर जी थ्री जी सब कुछ सपोर्ट करता है। और इसमें ब्राउज़र प्री इंस्टॉल है गूगल क्रोम का। पीछे के साइड में आपको स्पीकर ग्रिल देखने को मिलेगा और एक फिंगरप्रिंट सेंसर जो बहुत ठीक ठाक काम करता है। और बैक में ट्रिपल कैमरा आपको देखने के लिए मिलता है, थर्टीन मेगा पिक्सल का एक कैमरा, फिर फाइव मेगा पिक्सल का और टू मेगा पिक्सल का एक कैमरा मिलेगा। और फ्रंट में सिक्सटीन मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा जो मुझे अच्छा लगा। फिर इसके बाद रेयर फ्लैश भी है और फ्रंट स्क्रीन फ्लैश भी है। फिर यूज़र बेस यूज़र इंटरफेस कुछ अच्छा है। और लेफ्ट साइड स्क्रॉल करोगे तो आपको एक गूगल का देखने के लिए मिलेगा। फिर कुछ ब्लोटर ऐप्स नहीं, एड्स नहीं, कुछ नहीं, और प्री इंस्टॉल्ड वेस्ट ऐप्स कुछ भी नहीं है। एक क्लीन सा इंटरफेस लगा मुझे, एक नया लुक है इसका। फिर अगर बात करें अगर कैमरा की, कैमरा बहुत ही अच्छा है, ए आई ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है। तो इसमें अगर आप देखें तो मीडियाटेक का हेलियो जी थर्टी फाइव प्रोसेसर है जो ऑक्टा कोर प्रोसेसर पर जाता है, और एंड्रॉयड टेन है तो कुछ प्रॉब्लम का नहीं है। तो इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री है और टू पॉइंट फाइव डी का कर्व्ड स्क्रीन है और इसे मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेट भी मिला है। और पीछे के साइड कुछ रगड़ लुक देते हैं और एक प्रीमियम सा फिनिश आता है जो स्क्रैच करने पर स्क्रैच भी नहीं गिरेगा, एक अलग सा मटेरियल है। तो अगर बात करें प्राइस की तो फ्लिपकार्ट में आपको ये mobile nine thousand six hundred ninety nine rupees में मिल जाएगा और एक अच्छा वर्थ it phone है जैसे कि मुझे लगा। तो अगर बात करें फिजिकल ओवरव्यू की तो लेफ्ट साइड में आपको एक सिम टूल देखने के लिए मिलेगा और नीचे की साइड में U S B C port, primary microphone और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक, और राइट साइड में आपको पावर ऑन ऑफ बटन और उसके ऊपर वॉल्यूम रॉकर देखने को मिलेगा। और ऊपर साइड में कुछ फ्लैट है, कुछ भी नहीं है। और बैक साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और ए आई ट्रिपल कैमरा दिखेगा और नीचे के साइड में आपको एक स्पीकर दिखेगा और एक इसका प्लास्टिक कवर बैक साइड में कुछ अलग ही टाइप का है, अलग मटेरियल का। तो ये कुछ, कुछ फिजिकल फीचर्स है। और ऊपर से स्क्रॉल करोगे तो नोटिफिकेशन बाहर आएगा जो एकदम एंड्रॉयड टेन पर बेस्ड है। आपको कुछ इन हैंड फील अच्छा भी लगता है। तो मैंने इसे सिक्स सिक्सटी फोर का वेरिएंट लिया है जो अवेलेबल है।
तो अगर ये सिक्स वन ट्वेंटी एट का दोगे तो बहुत अच्छा होता, लेकिन सिक्स सिक्सटी फोर भी कुछ कम नहीं है। तो ये कुछ कहानी थी इसी lava Z6 के बारे में। तो आप कुछ डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। तो आज के इतने के वीडियो पसंद आए तो शेयर कर देना और चैनल में नए हो चैनल को subscribe कर देना और साथ साथ बेल आइकन भी दबाना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे मिलते रहते हैं। तो आज कितने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.
Please subscribe to my YouTube channel.